नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे, देखिए लास्ट क्लास में तो अपन ने डिस्कस किया था क्या, linear equation solve by the Cramer rule. Linear equation को अपन क्या करते थे, सिस्टम सॉल्व करते थे बाय यूजिंग क्रेमर रूल के द्वारा। आज हम यूज करेंगे solution of system by of the linear equation by using inverse of matrix. के inverse of matrix जिस तरीके से अपन फाइंड आउट करते थे उसका यूज करते हुए अपन को क्या फाइंड आउट करना है, लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। मतलब लीनियर इक्वेशन में वैल्यू फाइंड आउट करनी है किसकी, एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। वो देखिए किस तरीके से अपन को फाइंड आउट करनी है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही अच्छा टॉपिक है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। देखती है देखिए तो जैसे सपोज that आपके पास में कोई भी लीनियर इक्वेशन दे रखी है आपके पास में A A one one X and plus A one two Y plus A one three Z equal to आपके पास में दे रखा है बी वन। एंड दूसरी लीनियर इक्वेशन दे रखी है आपके पास A two one X plus A two two Y plus A two three Z equal to आपके पास इक्वेशन दे रखी है टू बी टू। एंड तीसरी इक्वेशन है A three one X plus A three two Y plus A three three Z equal to आपके पास इक्वेशन दे रखी है ये थ्री। ये इक्वेशन दे रखी है आपके पास और इन इक्वेशनों को आपको सॉल्व करना है by using the inverse rule से, इनवर्स मैट्रिक्स रूल से। तो देखिए सबसे पहले अपन को क्या करना होगा, इसको अपन मैट्रिक्स रूप में लिख लेते हैं। इस जो आपके पास लीनियर इक्वेशन दे रखी है इनको अपन को मैट्रिक्स रूप में लिखना पड़ता है। मैट्रिक्स रूप में लिखिएगा तो सबसे पहले इनको क्या कर लीजिएगा, यहाँ से इनके सारे कॉफिशिएंट निकाल लीजिएगा। तो कॉफिशिएंट क्या हो जाएंगे आपके पास, A one one, A one two, A one three and A two one, A two two, A two three and A three one, A three two and A three three, ये आपके पास है। और इन्हीं का मल्टीपल क्या था आपके पास है, तीनों का मल्टीपल क्या था, एक्स वाई एंड जेड, और इक्वल टू क्या था इनको, B one, B two and B three. तो इनको अपन को ने क्या किया, मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लिया। तो मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लिया तो इस पूरे जो कॉफिशिएंट थे उनको नाम दे दिया मैंने क्या, ए नाम दे दिया। इनको क्या नाम दे दिया, ए नाम दे दिया। और इस जो एक्स वाई जेड इनको नाम दे देते हैं मैंने क्या, एक्स। इनको नाम क्या दे दिया, एक्स इक्वल टू, इसको क्या नाम दे दिया मैंने, बी। इसको क्या नाम दे दिया मैंने, बी। तो अब जब अपन को किसकी वैल्यू निकालनी है, एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी अपॉन ए लिख सकता हूँ। तो बी अपॉन ए, तो ए कहाँ चला जाएगा आपके पास ऊपर, बी अपॉन ए, तो ए कहाँ चला जाएगा आपके पास ऊपर, ऊपर चला जाएगा। तो ऊपर जाने से आपके पास में क्या हो जाएगा, इसको अपन क्या बोल सकते हैं, क्या कि x equal to A inverse B, x equal to A inverse B, इसको अपन क्या बोल सकते हैं, x equal to A inverse B. तो x equal to क्या हो जाता है आपके पास में, ए इनवर्स बी। तो मतलब आपने इस वाली मैट्रिक्स का, इस वाली मैट्रिक्स का अगर इनवर्स निकाल के बी वाली मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया तो वो क्या मिल जाती है आपके पास में, एक्स वाई जेड की वैल्यू आपको ना मिल सकती है। उनसे क्या मिल जाएगा अपने पास में, बी एक्स वाई जेड की वैल्यू मिल जाएगी। तो इस तरीके से अपन को ये वाली, ये तो इस स्टैंडर्ड फॉर्म थी, इनका यूज करते हुए अपन को क्या करना है, लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो देखिए अपन एक न्यूमेरिकल ले लेते हैं, क्वेश्चन ले लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग अपन क्या है इसको और अच्छे तरीके से समझेंगे और अच्छे तरीके से इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो उसके लिए अपन एक को-, एक कोई क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपन क्या कर पाएंगे, सॉल्यूशन निकाल पाएंगे। तो देखिएगा अपने पास में कौन सा क्या था, अपने पास में कि एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी, तो उनके लिए आपके पास लीनियर इक्वेशन की वैल्यू, लीनियर इक्वेशन दे रखी होंगी और लीनियर इक्वेशन को आप उनको सॉल्व करना है और उनसे ही अपन को क्या निकालनी है, एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो देखिए आपके पास में किस तरीके क्वेश्चन दे रखा है, किस तरीके से, जैसे मान लो अभी अपन ने जो क्रैमर रूल से सॉल्व किया था उसी को अपन देखिए, इससे अपन अपना जो अपन ने क्रैमर रूल से भी सॉल्व किया था उसी क्वेश्चन को लेते हैं और उसी से अपना वेरीफाई भी हो जाएगा कि दोनों से कैसे आता है, सेम आंसर आता है कि नहीं आता है। जैसे कि आपने देखिए, देखिए लास्ट क्लास में अपन ने क्वेश्चन लिया था, क्वेश्चन देखिए लीनियर इक्वेशन आपके पास में दे रखी है, क्या लीनियर इक्वेशन दे रखी है कि उन दोनों से अपना सेम आंसर आता है कि नहीं आता है। देखिएगा क्या था अपने पास में कि टू एक्स माइनस के वाई प्लस के three z equal to nine and three x plus two y minus के z equal to four and x plus y minus के जेड इक्वल टू अपने पास में जीरो। ये इक्वेशन अपन ने उसके लिए ली थी क्रैमर रूल के लिए, और यहीं से अपन दूसरी एसी से इस Inverse Matrix रूल से भी अपन को इसी वाली क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसी इक्वेशन को सॉल्व करें तो सबसे पहले इसको अपन मैट्रिक्स फॉर्म में चेंज कर लें। मैट्रिक्स फॉर्म में चेंज करने के लिए अपने पास में क्या करना पड़ेगा कि इसको किस वाली फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा अपन को, कि A x equal to B form में अपन को चेंज करना पड़ेगा। किस में, A x equal to B form में।
A X equal to B, इस वाली फॉर्म में चेंज कर लीजिए। तो सबसे पहले अपने पास कॉफिशिएंट आ जाएंगे, कितना आ जाएगा टू थ्री वन। तो इसको मैं चेंज कर लेता हूँ किसमें, ए एक्स वी, ए एक्स वाली फॉर्म में, ए एक्स इक्वल टू अपने पास में बी फॉर्म में। तो देखिए ए की वैल्यू क्या थी अपने पास है, कॉफिशिएंट सभी एक्स वाई जेड के, एंड एक्स क्या था आपके पास में, X Y and Z, and B क्या था आपके पास में इक्वल टू, जो इक्वल टू वाले जो साइन दे रखे थे वो अपने पास में इक्वल टू वाले थे। तो इक्वल टू कितना दे रखा है आपके पास में, nine four zero, nine four zero, ये तो इक्वल टू में दे रखे थे। और इसका कॉफिशिएंट क्या दे रखे थे आपके पास में, two three one, and Y के कॉफिशिएंट क्या थे, minus one two and one, and Z के कॉफिशिएंट कितने थे आपके पास, three minus one and minus one. तो जी अपने पास में ए मैट्रिक्स फॉर्म में अपन ने सॉल्व कर लिया। अब देखिए इसको अपन को क्या निकालना है, इसको अपन को क्या निकालना है कि x की वैल्यू निकालनी है। तो x इक्वल टू क्या था अपने पास में, क्या था, क्या निकालना था कि A inverse multiplied by B, इस वाले ये निकालना है। तो सबसे पहले अपन को क्या निकालना है, ए इनवर्स निकालना है। क्या निकालना है, ए इनवर्स निकालना है। तो ए इनवर्स निकालिए। तो ए इनवर्स निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसके आपको पता था Inverse Matrix निकालने के लिए अपन ने क्या क्या किया था, माइनस निकाल लेते हैं, माइनस निकालने के बाद कोफैक्टर निकाल लेते हैं, कोफैक्टर निकालने के बाद ट्रांसपोज करना है, ट्रांसपोज करने के बाद में उनके क्या निकालने हैं, adjoint of A, adjoint of A हो जाता था upon mod A, upon mod A. Mod A क्या होता था, value of determinant, value of matrix. तो देखिए ए इनवर्स इक्वल टू आपके पास में क्या था, ए इनवर्स इक्वल टू क्या होता है आपके पास में कि adjoint of, adjoint of A upon क्या होता था, मॉड ए। तो ये निकालिए, तो एडजॉइंट ऑफ ए निकालिए, मॉड ए निकालिए। तो सबसे पहले मैं मॉड ए निकाल लेता हूँ। मॉड ए इक्वल टू क्या होता है, value of deter, value of matrix. तो वैल्यू निकालिएगा तो, तो टू, टू वाला कॉलम ऐड कीजिए, टू वाला रो ऐड कीजिए। देखिएगा आप यहाँ से टू वाला कॉलम ऐड कीजिए, टू वाला रो ऐड कीजिए, तो टू वन जा टू माइनस के टू एंड माइनस माइनस ये क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, तो माइनस के टू प्लस के वन। आफ्टर दैट दूसरे के लिए माइनस लेना है तो माइनस ऑलरेडी, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएंगे आपके पास में, प्लस का वन। आफ्टर दैट थ्री वन जा थ्री माइनस के थ्री एंड माइनस माइनस ये क्या हो जाएंगे, प्लस का वन, प्लस के वन। तीसरे के लिए आपके पास में प्लस के थ्री प्लस के थ्री एंड थ्री वन जा थ्री माइनस के टू, तो ये कितना आ जाएगा थ्री वन जा थ्री माइनस के टू। तो ये आ गया आपके पास में। तो इसको आप सॉल्व कीजिए, तो इसको सॉल्व करोगे तो टू यहाँ से कितना बच जाएगा माइनस का वन, ठीक है, और प्लस वन यहाँ से कितना बच जाएगा आपके पास में माइनस के टू, यहाँ से प्लस के थ्री और यहाँ से बच जाएगा आपके पास में वन। तो इसका मल्टीप्लाई इससे कर दीजिएगा तो माइनस के माइनस के टू हो जाएगा, इसका मल्टीप्लाई इससे कीजिएगा तो माइनस के टू हो गया, और इसका मल्टीप्लाई इससे कर दोगे तो प्लस के थ्री हो जाएंगे। तो देखिएगा टू टू ये कितना हो जाएगा माइनस के फोर प्लस के ये कितना बच जाएगा आपके पास में माइनस का वन। तो मॉड ए इक्वल टू आपके आ गया आपके पास में माइनस का वन। तो एक चीज़ तो निकल गई है आपके पास। इसके बाद निकालना है आपके पास एडजॉइंट ऑफ ए। तो एडजॉइंट ऑफ निकालने के लिए अपने पास में क्या करना होगा, इनके कोफैक्टर निकाल लेंगे, माइनर निकाल लेंगे, माइनर निकालने के बाद कोफैक्टर, कोफैक्टर निकालने के बाद ट्रांसपोज, ट्रांसपोज जो ही क्या बोल देते हैं अपने पास में एडजॉइंट ऑफ ए। तो सबसे पहले अपन निकाल लेते हैं क्या, माइनर्स निकालिएगा। तो माइनर्स निकालिएगा तो माइनर्स क्या हो जाते हैं आपके पास है, तो माइनस निकालो सभी के लिए। तो पहले वाले फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम के लिए कितना हो जाएगा आपके पास है माइनस का वन, दूसरे वाले के लिए क्या हो जाएगा आपके पास में, दूसरे के लिए कितना है आपके पास में आ रहा है माइनस के टू, एंड तीसरे के लिए कितना आ जाएगा आपके पास में प्लस का वन। ये हो गया पहले रो के लिए। दूसरी रो के लिए निकालिएगा, थ्री वाला कॉलम ऐड करो, थ्री वाला रो ऐड करो, इसके लिए आप ऐड करोगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस का, देखिएगा यहाँ से इसके लिए निकालिएगा तो ये मल्टीप्लाइड बाई तो माइनस माइनस प्लस वन हो गया, और माइनस के कितने हो जाएंगे आपके पास में थ्री, तो प्लस के वन माइनस के थ्री तो कितना बच जाएगा माइनस के टू, कितना हो जाएगा माइनस के टू। इसके बाद में आप निकालिएगा टू के लिए, तो टू के लिए निकालिएगा तो टू बन जा वन माइनस के और जो हो जाएगा माइनस के थ्री, माइनस के टू माइनस के थ्री तो कितना हो जाएगा माइनस के फाइव, तो माइनस के फाइव। एंड इसके लिए निकालिएगा तो इसके लिए क्या हो जाएगा आपके पास में टू वन जा टू माइनस माइनस क्या हो जाएंगे प्लस हो जाएंगे, तो टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री, टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री। इसके बाद में इसके लिए निकालिएगा वन के लिए, तो ये कितना हो जाएगा माइनस माइनस कितना हो जाएगा माइनस का वन, और ये हो जाएगा माइनस के फाइव, प्लस का वन माइनस के फाइव, तो कितना हो जाएगा माइनस के, सॉरी ये कितना आ जाएगा आपके पास में देखिएगा माइनस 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 प्लस का वन और ये कितना हो जाएगा माइनस के सिक्स, तो माइनस के सिक्स प्लस का वन तो कितना हो जाएगा आपके पास में फाइव आ जाएगा। किसका आ जाएगा आपके पास में माइनस के फाइव, ठीक है। अब इसके लिए निकालिएगा वन के लिए, तो देखिए थ्री टू वन जा टू तो माइनस के टू और थ्री थ्री जा माइनस के नाइन और टू प्लस टू और नाइन कितना हो जाएगा माइनस के इलेवन, तो माइनस के इलेवन। एंड इसके लिए निकालिएगा तो इसके लिए कितना हो जाएगा आपके पास में टू टू या फोर माइनस माइनस क्या हो जाएंगे प्लस हो जाएंगे, तो four plus three, four plus three कितना हो जाएगा आपके पास में सेवन। ये आ गया आपके पास में माइनस। अब माइनस निकालने के बाद में क्या निकालने होंगे कोफैक्टर। कोफैक्टर किस तरीके से निकालते थे, साइन चेंज करने हैं, बस ओनली साइन का मल्टीप्लाई करना है। साइन का मल्टीप्लाई किस तरीके से करते थे, ये कर दो plus minus plus minus plus minus and plus minus plus, इनका मल्टीप्लाई कर दोगे तो कोफैक्टर निकाल जाएंगे। कोफैक्टर निकालिएगा, मल्टीप्लाई कर दो, पहले वाले को क्या लेना है एज इट इज माइनस का वन, दूसरे वाला माइनस माइनस क्या हो जाएंगे प्लस के हो जाएंगे, तीसरा वाला एज इट इज प्लस का वन रहेगा, ठीक है प्लस का वन। इसके लिए लेगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे तो टू हो जाएगा। ये आपके पास है माइनस के फाइव एज इट इज, ये आपके पास है माइनस के थ्री आ जाएंगे। इसके बाद में इसको माइनस के फाइव एज इट इज, ये क्या हो जाएंगे प्लस के इलेवन हो जाएंगे और ये आपके पास में क्या रहेंगे प्लस के सेवन। ये आ गया आपके पास में कोफैक्टर। अब इसके क्या निकालने हैं ट्रांसपोज। तो देखिए ये क्या होता था आपके पास, ये क्या होता था एडजॉइंट, तो adjoint, adjoint of A equal to क्या होता था इसका ट्रांसपोज। तो transpose minus one two one two minus के फाइव माइनस के थ्री एंड माइनस के फाइव इलेवन सेवन, और इसका क्या निकालना है आपके पास में ट्रांसपोज। तो इक्वल टू क्या हो जाएगा आपके पास में, इक्वल टू कीजिएगा माइनस के वन टू वन माइनस के वन टू वन टू माइनस के फाइव माइनस के थ्री एंड माइनस के फाइव इलेवन और ये हो जाएंगे सेवन। तो ये क्या निकल गया आपके पास में एडजॉइंट ऑफ ए। अब एडजॉइंट ऑफ ए निकल गया, इसमें आपको क्या करना है माइनस वन से डिवाइड करना है, तो मॉड ए, तो A inverse equal to one upon minus one और ये आ जाएगा आपके पास में तो minus one two five, minus one two five and two minus five eleven, और ये रहेगा आपके पास वन माइनस के थ्री सेवन, वन माइनस के थ्री सेवन, ये हो गया। अब इसका मल्टीप्लाई कीजिए अंदर, तो माइनस का इससे मल्टीप्लाई कर दो तो जैसा माइनस हो जाएगा तो इक्वल टू आपके पास में आ जाएगा A inverse equal to, A inverse equal to क्या आ जाएगा आपके पास में, ये हो जाएगा वन टू, सॉरी ये वन माइनस के टू हो जाएगा, माइनस के फाइव हो जाएगा, यहाँ से आपके पास में कितना हो जाएगा माइनस के टू, ये हो जाएगा आपके पास में प्लस का फाइव, ये माइनस के अलेवन, और ये हो जाएगा आपके पास में माइनस का वन, ये प्लस का थ्री, और ये हो जाएगा माइनस के सेवन। कहाँ से ये आ गया आपके पास में क्या, ए इनवर्स। इसको अपन क्या बोल देते हैं अपने पास में, ए इनवर्स, ठीक है। ये तो आ गया आपके पास में, एक सेकंड रुकिएगा, ये क्या आ गया आपके, आपके पास में इनवर्स। यहाँ पर आपके पास में क्या था, माइनस के फाइव था, minus five eleven and seven, तो यहाँ पर जो माइनस का है तो माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा आपके पास में प्लस का, ये पहले से माइनस का था ना, तो माइनस पहले से था, माइनस का इसमें डिवाइड कर दोगे तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएंगे आपके पास में प्लस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपके पास में प्लस का आ गया। अब इसका मल्टीप्लाई किससे करना है, बी से करना है, क्योंकि एक्स इक्वल टू क्या था आपके पास है कि A inverse multiplied by B, तो ए एक्स इनवर्स आ गया, तो x equal to A inverse की वैल्यू है आपके पास में कितनी आई है, रखिएगा वन माइनस के टू प्लस के फाइव, ठीक है, माइनस के टू प्लस के फाइव माइनस के इलेवन एंड वन माइनस के थ्री एंड माइनस के सेवन, और इसका मल्टीप्लाई कैसे करना है, बी, बी इक्वल टू कितना है आपके पास में nine four zero, nine four zero. इसका मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किस तरीके से कर सकते हैं कि रो का मल्टीप्लाई किससे करते थे, कॉलम से, रो का मल्टीप्लाई किससे करते थे, कॉलम से, रो का मल्टीप्लाई किससे करते हैं, कॉलम से, रो का मल्टीप्लाई किससे करते हैं, कॉलम से, तो इक्वल टू, ठीक है, कीजिएगा, रो का मल्टीप्लाई किससे करते हैं, कॉलम से, तो one multiplied by nine, one multiplied by nine plus minus के टू मल्टीप्लाइड बाई माइनस के two multiplied by four plus zero multiplied by five, तो कितना आ जाएगा, जीरो ही आ जाएगा ये तो, ठीक है। अब इसी तरीके से सेकंड रो का सेकंड कॉलम के साथ, सेकंड रो का कॉलम के साथ, तो माइनस का टू मल्टीप्लाइड बाई नाइन, तो माइनस के two multiplied by nine plus five multiplied by four, तो five multiplied by four plus eleven multiplied by zero, ये तो रहेगा जीरो। इसके बाद है आपके पास है वन मल्टीप्लाइड बाई किससे, नाइन से, माइनस वन का मल्टीप्लाई किससे, नाइन से, and plus three multiplied by किससे, फोर से, प्लस माइनस के सेवन मल्टीप्लाइड बाई जीरो से, तो ये क्या रहेगा आपके पास है, जीरो ही रहेगा। तो इस तरीके से अपन ने ये सॉल्व किया। और सॉल्व करने के बाद अब इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है आपके पास में, देखिएगा, तो वन तो ये हो जाएगा नाइन माइनस के एट, नाइन माइनस के एट, तो कितना आ जाएगा आपके पास में, वन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखिएगा नाइन टू जा माइनस के एटीन एंड फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी प्लस के है एटीन माइनस के हैं, तो कितना बच जाएगा आपके पास में, टू। यहाँ पर देखिएगा नाइन किसके हैं माइनस के और ट्वेल्व किसके हैं प्लस के, तो ये यहाँ पर कितना बच जाएगा आपके पास में, थ्री। तो देखिएगा अब इसकी कंपेयर कर दो, एक्स इक्वल टू आपके पास में क्या आ गया, ये वैल्यू आ गई। तो एक्स इक्वल टू आपने क्या माना था, ये चीज़ मानी थी ना, क्या माना था, एक्स वाई एंड जेड। तो एक्स वाई जेड माना था, तो एक्स की वैल्यू एक्स की, वाई की वैल्यू वाई की, जेड की वैल्यू जेड की। तो यहाँ से आप देख सक-, देख सकते हो एक्स इक्वल टू कितना आया वन, वाई इक्वल टू कितना आया टू एंड जेड इक्वल टू कितना आया आपके पास में थ्री। यही क्या वैल्यू रह जाती है आपके पास में, वैल्यू। तो इस तरीके से तो अपन क्या कर सकते हैं, ये inverse Matrix का, inverse Matrix का यूज करते हुए अपन क्या निकाल सकते हैं, इन एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इस तरीके से तो अपन क्या कर सकते हैं, अपन inverse Matrix का यूज करते हुए अपन क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, एक लीनियर इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको इनवर्स का जो मैंने क्वेश्चन आपको दिया था लास्ट क्लास में, उस क्वेश्चन को भी इसी तरीके से भी आपको इनवर्स, इनवर्स रूल से भी आपको सॉल्व करना है और इनवर्स रूल से सॉल्व करके बताइएगा कि दोनों की वैल्यू सेम आती है कि नहीं है। इसी तरीके से अपन ने उसमें भी देखा था क्रेमर रूल में भी, तब भी एक्स की वैल्यू वन आई थी, वाई की वैल्यू टू, टू आई थी एंड जेड की वैल्यू कितनी आई थी, थ्री आई थी। तो उससे भी अपने पास में दोनों से सेम वैल्यू आती है। तो आप चेक कीजिएगा, आप भी जो आपको मैंने इक्वेशन दी है उनसे भी आपका वैल्यू सही आता है या सेम आता है कि नहीं आता है, और उन वैल्यू, उन वैल्यूओं को बताइएगा। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि दोनों की वैल्यू सेम आती है या नहीं आती है, दोनों एक, दोनों मेथड से वैल्यू सेम आती है या नहीं आती है, ठीक है। तो अगर कोई भी दिक्कत हो, कोई प्रॉब्लम हो, कोई भी कोई, कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching this.